ओके, सो पिछली एक वीडियो में मैंने आपके साथ अपने किडनी फंक्शन टेस्ट जो है वो शेयर किए थे, जिसमें आपने देखा कि मेरा क्रिएटिनिन लेवल है वो 1.6 आया था। उसके बाद मैंने creatine मैं कंज्यूम कर रहा था जब मैंने ये टेस्ट करवाया था, और उसके बाद मैंने creatine सप्लीमेंट को छोड़ के उसके बाद फिर से मैंने ये टेस्ट करवाया था जिसमें मेरा क्रिएटिनिन लेवल है वो कम हो के 1.1 रह गया था। तो मैंने ये चीज़ें आपको दिखाई थी और काफ़ी सारे लोगों को ना ये चीज़ देख के काफ़ी सारी कन्फ्यूज़न हो गई है creatine सप्लीमेंट को लेके। सो creatine सप्लीमेंट इस वीडियो में मैं उस कंफ्यूजन को क्लियर करने की कोशिश करूंगा कि creatine सप्लीमेंट आपको खाना चाहिए नहीं खाना चाहिए। अगर आपको किडनी डिजीज़ है, कोई कोई प्रॉब्लम है, इशू है किडनी में, तब आपको खाना चाहिए या नहीं। और अगर आप हेल्दी हो, किडनी आपकी बिल्कुल सही से फंक्शन कर रही है, तब आपको खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए, या किस तरह से खाना चाहिए। तो इस वीडियो में सबसे पहले बात करते हैं अगर आपको किडनी से रिलेटेड कोई इशू है। सबसे पहली बात ये ज़रूरी है कि अगर आपने कभी भी कोई किडनी फंक्शन टेस्ट नहीं करवाया तो एक बार I would suggest के ज़रूर करवा लीजिएगा। बहुत ही चीप होता है, बहुत ज़्यादा पैसे नहीं लगते इसके। आप एक बार अपना किडनी फंक्शन टेस्ट करवाइए, उसके बाद देखिए कि अगर आपको कोई इशू है या फिर बहुत सारे लोगों को स्टोन्स वगैरह की प्रॉब्लम हो जाती है, या फिर कोई भी दिक्कत आती है आपके ब्लड रिपोर्ट्स में कोई भी दिक्कत आती है, तो I would suggest कि आपको creatine नहीं यूज़ करना चाहिए। वैसे मैं आपको बता दूं कि creatine एक सेफ सप्लीमेंट है, काफ़ी ज़्यादा रिसर्च एंड स्टडीज़ हुई हैं इसके ऊपर और ज़्यादातर जो स्टडीज़ हैं वो इसकी सेफ्टी को कंफर्म करती हैं। लेकिन फिर भी creatine या फिर एक्सेसिव प्रोटीन, बहुत ही ज़्यादा जब आप प्रोटीन खाते हो तो आपकी किडनीज़ के ऊपर ना मतलब एक्स्ट्रा वर्कलोड पड़ता है, क्योंकि उसको एक्स्ट्रा ब्लड को प्योरीफाई करने के लिए ना एक्स्ट्रा काम करना पड़ता है। अब सोचो कि अगर आपकी किडनीज़ में किडनी फंक्शन जो है वो किसी वजह से थोड़ा सा कम हुआ हुआ है, ठीक है ना, तो अगर कोई चीज़ आपकी पीक लेवल पे परफॉर्म नहीं कर रही है, उसके ऊपर आप और ज़्यादा उसको ओवरलोड करोगे तो ये चीज़ सही नहीं है। इसलिए आपने देखा होगा कि जो डॉक्टर्स हैं, अगर किडनी में कोई किसी को भी कोई इशू होता है तो डॉक्टर्स भी बोलते हैं कि आपको बहुत ज़्यादा प्रोटीन वाली चीज़ें नहीं खानी चाहिए, creatine वगैरह ये सारे supplements तो बहुत दूर की बात है, ये तो बिल्कुल ही मना कर देते हैं। तो I would suggest कि अगर आपको इस तरह का कोई इशू है तो अपने डॉक्टर की सलाह लीजिए और वो जो आपको रेकमेंड करता है उन इंस्ट्रक्शंस को आप फॉलो कीजिए। साथ ही साथ creatine सप्लीमेंट यूज़ कर रहे हो तो आप उसको बंद कर दीजिए। दूसरी तरफ वो लोग आते हैं जो कि बिल्कुल हेल्दी हैं, जिनका किडनी फंक्शन टेस्ट जो है वो बिल्कुल नॉर्मल है, क्रिएटिनिन लेवल्स बिल्कुल नॉर्मल रेंज में है, क्या उनको creatine सप्लीमेंट यूज़ करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? मैंने ये बार बार आपको रेकमेंड किया हुआ है कि creatine के काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स हैं, आपको strength benefits, muscle building benefits आपको मिलते हैं। तो मैंने creatine को आपको काफ़ी ज़्यादा रेकमेंड किया हुआ है और ये ओपिनियन मेरी अभी भी चेंज नहीं हुई है। लेकिन ये बात आपने ध्यान में रखनी है, ये बात भी मैंने पहले वाली वीडियोस में बोली हुई है कि अगर आप creatine यूज़ करते हो तो सिर्फ creatine यूज़ करने की वजह से ही आप जब किडनी फंक्शन टेस्ट करवाओगे आपका, तब आपका क्रिएटिनिन लेवल ज़्यादा आ सकता है, क्योंकि एक्सेसिव creatine होने की वजह से, सिस्टम में एक्सेसिव creatine होने की वजह से वो ब्रेकडाउन होगा ना, बॉडी जब उसको मेटाबलाइज करती है तो क्रिएटिनिन में कन्वर्ट होता है creatine.
तो क्रिएटिनिन आपका ज़्यादा आ सकता है। लेकिन ये बात आपको दिमाग में रखने की ज़रूरत है कि creatine कंजम्पशन की वजह से आपका क्रिएटिनिन लेवल ज़्यादा आना और किडनी ख़राब होने की वजह से, किडनी फंक्शन ख़राब होने की वजह से आपका क्रिएटिनिन ज़्यादा आना, दोनों चीज़ों में फ़र्क है। ओके, क्रिएटिनिन खाने की वजह से अगर आपका क्रिएटिनिन लेवल ज़्यादा आता है आपकी ब्लड रिपोर्ट में, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी किडनीज ख़राब हो गई हैं। ओके, इसका सिर्फ और सिर्फ मतलब ये है कि सिस्टम में ज़्यादा creatine होने की वजह से आप, आपकी बॉडी उसको ज़्यादा ब्रेक डाउन कर रही है, इसलिए क्रिएटिनिन आपका ज़्यादा आ रहा है। लेकिन आमतौर पर डॉक्टर्स जो हैं वो इन चीज़ों को कंसिडर नहीं करते हैं और आपको काफ़ी ज़्यादा कई बार डरा भी देते हैं। जैसे मुझे उन्होंने डरा दिया था कि 1.6 जो क्रिएटिनिन लेवल है ये आपका बहुत ज़्यादा, आपको थोड़ी बहुत मेडिसिन खानी पड़ेगी तब आपका सही होगा। लेकिन मैंने उनकी सलाह नहीं मानी थी और <laughs> मुझे पता था कि अगर मैं creatine छोड़ दूंगा तो मेरे जो क्रिएटिनिन लेवल्स हैं वो नॉर्मल रेंज में आ जाएंगे, और बिल्कुल वैसा ही हुआ। क्रिएटिनिन छोड़ने की वजह से मेरे जो क्रिएटिनिन लेवल्स हैं वो वापस से नॉर्मल रेंज में आ गए हैं। ये बात भी मैं आपको बता दूं कि मुझे creatine छोड़ने की भी ज़रूरत नहीं थी, लेकिन छोड़ा मैंने इसलिए था क्योंकि मुझे फॉल्स पॉजिटिव नहीं चाहिए था। अगर मैं खाता रहता तो हो सकता है कि मेरे क्रिएटिनिन लेवल्स लगातार हाई आते रहते, 1.6 थे तो 1.5, 1.6 के अराउंड अगर लगातार रहते तो फिर मुझे पता नहीं चलना था कि क्रिए-, जो किडनीज़ हैं वो सही से काम कर रही हैं कि नहीं कर रही हैं, अनलेस कि आप ज़्यादा डिटेल में उनके टेस्ट करवाओ। एक जीएफआर टेस्ट होता है जिसमें, अ, पता चलता है एक्चुअल में कि जो किडनीज़ की फिल्टरेशन की जो कैपेसिटी होती है वो असल में, अ, हैम्पर हुई है, उस पर नेगेटिव असर पड़ा है कि नहीं पड़ा है। अनलेस कि मैं वो वाला टेस्ट करवाता मुझे पता नहीं चलना था। तो मैंने ये एक ईजी सोल्यूशन अपने लिए ये निकाला कि मैं थोड़े दिन के लिए creatine बंद कर देता हूँ, फिर देखता हूँ कि मेरे जो लेवल्स हैं वो किस तरह से आते हैं। तो वो बंद करने के बाद थोड़े देर बाद मैंने ये टेस्ट करवाया था तो 1.4 आया था, उसके बाद करवाया था तो 1.3 आया था। अभी जो लेटेस्ट मेरे टेस्ट हैं उसमें 1.1 आया, जो कि परफेक्टली नॉर्मल रेंज में है। तो आप कंफ्यूज मत होइए, जिन जिन लोगों को भी कंफ्यूजन थी कि क्या creatine खाना चाहिए नहीं खाना चाहिए, creatine आप बिल्कुल खा सकते हो। लेकिन ये जो सारा जो एपिसोड है इससे आपको एक चीज़ की और, अ, इंपॉर्टेंस पता चलती है कि जब आप कोई सप्लीमेंटेशन या फिर कोई आप डाइट चेंज करते हो, कुछ चीज़ चेंज करते हो ना, तो आपके जो ब्लड टेस्ट हैं उनकी कितनी बड़ी वैल्यू होती है। अगर आपकी सपोज करो कि मैं कोई भी सप्लीमेंटेशन या फिर कोई चेंज बड़ा करने जा रहा हूँ, उससे पहले मुझे पता होगा कि नॉर्मली मेरी जो ब्लड वैल्यूज़ हैं वो इतनी रहती हैं, तो मेरे दिमाग में पता होगा। फिर मुझे ये काम नहीं करना पड़ता कि मुझे creatine छोड़ना पड़ेगा फिर मैं देखता हूँ कितना, मुझे पता रहता कि नॉर्मली मेरा इतना रहता है। अभी मैं क्योंकि creatine खाना शुरू किया है तो इस वजह से क्रिएटिनिन लेवल है वो ज़्यादा आया है, तो मुझे पहले पता रहता। लेकिन मैंने क्योंकि creatine काफ़ी टाइम से मैं यूज़ कर रहा हूँ, उससे पहले मैंने नॉर्मली कभी भी टेस्ट करवाए नहीं थे, तो मुझे नहीं पता था। कभी भी कोई सप्लीमेंट खाते हो आप, कभी भी कोई चीज़, कोई बड़ा मेजर चेंज करते हो, एक बार अपना ब्लड रिपोर्ट्स, अपने लिपिड्स जो हैं, लोग मुझसे पूछ रहे थे कि किस तरह के टेस्ट करवाने चाहिए, आप अपने लिपिड प्रोफाइल एक बार टेस्ट करवा लो, ठीक है, kidney function test, liver function test, ये वाले सारे टेस्ट आप करवा के एक बार रख लो।
आपको एक बेसलाइन पता चल जाएगा कि मेरा हाँ ये वाली वैल्यूज़ जो है वो मेरी नॉर्मल रहती हैं। उसके बाद जो जो चेंजेस आप करोगे उसका आपके ब्लड रिपोर्ट्स के ऊपर किस तरह का असर आता है वो फिर आप उसको बेहतर जज कर सकते हो। तो ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। होप कि आपकी कंफ्यूजन Creatine को लेकर दूर हुई होगी। मैंने Creatine के बारे में और भी वीडियोस बनाई हैं, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। मजे करो, stay fit, stay strong, stay badass.